कि फंडामेंटल अफ नर्सिंग का हम आज अगला टोपिक के बारे में बात करेंगे नर्सिंग इथिक्स मतलब की नर्सिंग का नैतिक सिधान्त नर्सिंग का फस्ट नैतिक सिधान्त है आपको कोई भी ऐसा कार्ज नहीं करना है जिससे नियम कानुन का उलंगन हो अम्मानुए हो लोगों के मनावता के विरूध हो ऐसा आपको कोई भी कार्ज नहीं करना है नर्सिंग का फस्ट नैतिक सिधान्त है दूसरी बात कि आपकी हमेशा मानों सिवा में तत्पा रहना है मानों की स्वास सिवा के लिए आपको हमेशा त्यार रहना है किसी भी प्रस्थिती में स्वास सवन्थित छेतर के लिए आपको हमेशा त्यार रहना है किसी भी पेसेंट के साथ आपको हमेशा सिष्टा चार पुर्बग और प्यार पुर्बग बिहार करना चाहिए कभी भी रुष्ट भासा में नहीं बात करना चाहिए सिष्टा चार पुर्बग उनसे बात करना चाहिए आपको हमेशा मृद भासी और बिनम्र होना चाहिए अपने आपके सेनियर द्वरा चिकसत अधिकारी द्वरा जो भी आपको कार्ज दिया गया है उस कार्ज का निर्वाहन उत्राइदित्व पुर्वक करना चाहिए कभी भी अपने कार्ज में लप्रवाही नहीं करना चाहिए आपके साथ जो भी सहकर्मी है उन सहकर्मियों के साथ आपका बिवहार मधुर होना चाहिए और सहयोग का भावना होना चाहिए मरीज के कोई भी आपको गुपनिये बात बताता है अपनी उस गुपनिये बात को कभी भी उसको बाहर किसी दुसरे को नहीं पताना चाहिए आपको जो भी निर्देश दिया जाता है उस निर्देश को आपको अच्छे से पालन करना चाहिए आपके चिक्टती सों को दरा जो भी निर्देश दिया जाता है ुस निर्देश को आपको पालान करना चाहिए अपने नौलेच को हमेशा अप्डेट करना चाहिए तकी नई नई जो कुछ भी research हो रहा है उन्सथान हो रहा है उन्चीच की जनकारी होनी चाहिए पेसिंट को इलाज करते समय हमेशा बेज्ञानिक तरीका और सिधान्तिक तरीका से इलाज करना चाहिए पेसिंट को कभी भी हर्क नहीं करना चाहिए उनके मन भावनाओं को हमेशा कद्र करनी चाहिए